हाँ जी सैसरी काल जी सारेनों होग तुसी वधी होगे सारेने ठीक ठाक होगे सानू स्कूल देपेचे इन इसकाई जन्दा की पैसा के में एक मोना पर आज जब आएस वीडियो देपेचे जुरूर सिखांगे पिक candles नूँ सही यूज करके आसी पैसा के में एक मा साकते हैं ते के में बचा साकते हैं अज जब अगल कर देया candle stick बारे candle stick कम के में कर दिया एनू अपा यूज के में करना ते एदा मतलब की हनदा बहुत सारे लोकां दा से सवव अलंदा के मैं पता लगो कि शेर दा प्राइस एस जगा तो उपर जाऊ जाऊ जाँ जाऊ कदोऊऊ ons अज़े दो आसी नूँ वाय कर सकते हैं जा कदोऊस अज़ेन इसेल कर सकते हैं यह सारा कोच सानु पता लागे दा चाठ देखे ते चाठ बंदा के नाला चाठ बंदा याग केंडल्स नाला ते आज जैसी ओहीं केंडल्स हुदियां की ने आप इना नहों यूजे के में कर सकते हैं एनो, बिलकुल थारीषों समझाएंगे क्योंकि छीनो, जिननी सिम्पल थारीके ना समझाएंगे यहांगा जैसे सिखांगे, सब तो पहला बेसिल सिखांगे अडवांस थे होली होली शिफ्ट हो वागे step by step पहजा है, पहजा है अपना base मचबूत कर लिए पहले आसी अपना बेस स्ट्रॉंग कर लिए फिर होली होली एडवांस दे शिफ्ट हो आगे मैं इस टाइम थोड़ा करूं बारा फ्रांस आया हो या तुसी सारे वीडियो विच देख्या हूँ ऑपर मेरी कोसिश हा मैं जिनने सम्पल पर समझा सका समझाँ दी कोसिश करूं ओना जड़ों दो मैं के मरने शिफ्ट कारं धा वाईटबोर दी जिद नफ वादि द आ वध्या तुरूर्य कारं दुटें हमेशा इसा नो एदनादा ग्राफ बढ़े होंदा एन्नो आपा कहने है लाइन ग्राफ एक होंदा एदनादे बॉक्स बढ़े होंदे है एन्नो आपा कहने है कैनल स्टिक एन्नादा हमेशा दो रांग होंदे ने नदे एक ता होंदा रेड एक ता हुंदया नदा ग्रीन हमेशा जदों भी आसी किसे भी शेर देवे ट्रेड करनी है हमेशा आपका कैंडल स्टिक चार्ड देखे ट्रेड करनी है कदे भी आसी लाइन ग्राफ देखे ट्रेड नहीं करनी अईना सानु पता लग गया होनसी ओने याँ कैंडल स्टिक थे कैंडल हुंदी किया है कैंडल होगी कैंडल दी बॉड़ी एनंवसी ग्राफ के नहीं एक कॉपी पर लागे राक्षुल नोड़ करलो कॉपीते बदेखे शमय लगू एनंवसी बॉड़ी क्हैने है आ हुंदी है भिक जहनों चे दने ये उपर भी हो सकतिया ये नीचे भी हो सकतिया ये दोनों साइड उपर भी हो सकतिया ये नो सी क्या दने है विक विक दा मतलब होया फेक प्राइस ये नो सी कहने है फेक प्राइस फेक प्राइस ते बोडी नो सी कहने है रियल प्राइस जो असल देवेच हैगा रियल प्राइज विक दा मतलब होया पि प्राइज नीचे आया सीगा पर उपर चल गया ते आप उपरा ली विक दा मतलब कि प्राइज उपर गया सीगा पर नीचे आ गया ते आप बोडी दा मतलब पि जो असल दे विच प्राइज हैगा नीचे जानतो बाद उपर आया, उपर जानतो बाद नीचे आया असल दे विच, एंड दे विच, प्राइस ने जिस लेवल ते अपने आपनों सस्टेंड की था उन्हों उसी बॉडी कहने है इन्हों आपने बतला गया, बॉडी क्यों दी है, विक क्यों दी है विकन वसी शैडो भी कह सकते हैं विकन वसी शैडो भी कह सकते हैं शैडो शैडो मतलब बोडी दा परशामा जिमें आपन बोडी देख रही न आप बोडी होगी आ की हो गया आ हो गया एदा परशामा एन वसी बोडी दा परशामा भी कह सकते हैं उटो न से शेक देयां आपी Candles तो फिंदियां करने तो तरह दियां ने एदे उपर विक्का एदे नीचे विक्का Rader दा मतलब क्यों हो गाई Rader दा मतलब Seller Seller मतलब जो लोग चौंदे की प्राइज नीचे जावे जो लोग चौंदे ने प्रिक शेयर दा प्राइज नीचे जावे Green दा मतलब質 हो गाई Buyer Buyer मतलब जो लोग चौन दे ने की शेर दा प्राइज उपर जावे अईना पतल अगया अपन बोडी दा ग्रीन दे वेच चे ते रेड दे वेच की डिफरेंस होंदा होन जड़ी या विक दा की मतलब हा प्राइज उपर गयाता सीगा बायर ने इन्हों उपर लेके जान दी कोशिश की थी सीगी पर इन्हों उपर सस्टेन नी कर सके ते प्राइज नीचे आ गया असल दे वेच जो प्राइज दा एंड दे वेच जो प्राइज दा बढ़ेया पैटरन ओ सीगी आ बोडी अनि समझागी आपन न सेम आपा इते समय दे यां ग्रीन दे उपर ग्रीन दा मतलब बायर जो ख्रीदना चाओंदे ने जो चाओंदे ने प्राइज उपर जावे पर प्राइज नीचे आया ता सीगा प्राइज नीचे आया ता सीगा पर विच नाले हैं दे विच एन्ही पावर नी सीगी पि ओ प्राइस नू नीचे दे लेवल दे उपर होल्ड कर सकन। बाइर जाता स्ट्राउंग सीगे बाइर एस प्राइस नू एस शीर नू उपर लेगे होना अपना इनना के बेसी तकलीर हो गया हूँ पि रेड़ दा मतलब की इंदा ग्रीन दा मतलब की इंदा ते विक दा मतलब की इंदा विक दा मतलब किसे लेवल ते प्राइस गया था सी गया पर अपने आपनों उस लेवल ते होल्ड नहीं कर सक्या ते नीचे आ गया सेमें यृड दे वेच यृट और टे Zum Wirenty इकब रेडने वेच्च बुलिश इनगल्फिंग एक है गिया बीरिश इनगल्फिंग बीरिश इनगल्फिंग ए साब तो ज्यादा दोनों कॉमान कैंडल्स नहीं पहलां गलक्तारदे एन बुलिश इनगल्फिंग दी बुलिश इनगल्फिंग एक है पहली कैंडल्स निक्की आउगी ते दुज्जी कैंडल्स हमेशा वड्डी आउगी बुलिश नगलफिंग दे वेच्च पहली कैंडल दा रांग हमेशा लाला हुगा ते दुज्जी कैंडल दा रांग हमेशा ग्रीन हुगा होण आपा गाल करदेयां बीरिश नगलफिंग दी साइड बाई साइड दोनान कमपेर करदेयां वधिया समझाओगी वोन गल करदेयां आगी बीरिश नंगलपिंग बीरिश नंगलपिंग दे वेच्च पहली कैंडल दा रांग रेडड़ा हुग सौरी पहली कैंडल दा रांग ग्रीन हुग दुजी कैंडल दा रांग रेड़ा हुग एदे वेच्च एककाल नोट करनी हैं बुलिश दे वेच ते बीरिश दे वेच पहली केंडल हमेशा निख्यों नी चाहिए दिया ते दुजी केंडल हमेशा पहली केंडल दे हाई तो उपर जाके क्लोस कारनी चाहिए दिया आप पहली candle दा high सीगा दुजी candle ने एदा high break करके break break करके closing किती close same एदा ही बीरी सीधे वेच पहली candle निखी ओनी चाहिए दिया ते दुजी candle पहली candle दा low close करके बुली सीधे वेच high तो पर close करनी चाहिए दिया ते बीरीश दे वेच लो तो नीचे क्लोज करनी चाहिए दिया लो क्लोज होन बुलिश दे वेच आपनों की देख रहे है बुलिश दे ओने है प्राइस नीचे आ रहे है सीगा प्राइस नीचे आ रहे है सीगा रेड़ केंडल तो देखे सानों बता लग रहे है पर एकदम एदे वेचे बायर्स होंदेने बायर्स एकदम एननी पावर दे नाल जोर लओंदेने की प्राइज नूं लास्ट आली केंडल दे उपर जाके क्लोज कर देने इनिंग समझ लगी है पर प्राइज नीचे आता रहा सीगा पर एकदम ओदे वेचे बायर्स एड़ होंदेने बायर्स दी पावर जेडी होंदी है ओ सैलर्स तो ज़्यादा इनक्रीज हो जन दी है ओ उनूं हाइर लेवल ते जाके क्लोज कर देने वेक्दफियर्स आपन की पता लागदा की प्राइज उपपर जा सकता उनन सेम यादा बीरिश इंकलफिग देवेचे प्राइज उपपर जा रहा सीगा पर एक दम एंड़ दे वेचे एक रेड केंडल होंदी है जीद है साइज लास्ट आली कैंडल तो वड़ा होंदा ओ लास्ट आली कैंडल तो नीचे जागे क्लोज कर दिया जिननों अपना कमा के बीरिश अंगलफिंग एदा मतलब पी प्राइज उपर जा रहा सीगा पर एक दम जेड़े वेच नाले लोग सीगे जेड़े सैलर सीगे वो बायर दे उपर हैवी होगे तो उनना ने प्राइज नू नीचे जागे क्लोज करता होने थो आपन पता लगदा स्ट्रेंथ दा पी स्ट्रेंथ की देवे जादाया बुलिश वेच आपन पता लगगा कि एदे वेच बायर दे स्ट्रेंथ जादाया ते बीरिश दे वेच आपन पता लगगा पि एदे वेच सैलर दे स्ट्रेंथ जादाया मला एदे वेच वेच नाले लोग जादाया ये अपना बेसिकलीर हो गया होणब पाँ अगली candle दी गल कर दे हैं hammer candle दी जो सब तो ज़ादा important आ trading देविच जो पतो ज़ादा यूज उँगधी आ trading देविच बैस ना इसand यहां मैं रिज़ करता है नूं हैमर इस अब तो ज्यादा इंपॉर्टन केंडल है हैमर केंडल दे वेच्छ एक ज्याद रख़ड़ी चीज है हैमर केंडल दी बोडी बोडी दा साइज हमेशा निकाव विक दा साइज जिन्नों आपा शेड़ो कैदने है इते मा लेके दनों नाल विक ते बोडी बोडी दा साइज हमेशा निकाव ते विक दा साइज हमेशा बोडी तो 3 गुणा ज्यादा हू 3 गुणा ज्यादा हू एदा इननों आपा चाड़ते समय देयां एदा मतलब कि मानलो प्राइज नीचे आ रहा कोई भी शेर हुँ नीचे आ रहा रडड केंडल देखें आपने पता लाग रहा है नीचे आ रहा पर एक दम एंड दे उपर एक कैंडल हूं दी है लास्ट उपर एक कैंडल हूं किसे एक लेवल ते जाके जीदा रांग ग्रीन हून दा तो जी दी विक बहुत ज्यादा लम्मी अंदी है होन अइते सानू की बता लग रहा प्राइज नीचे आ रहा सेलर उनू नीचे लेके आ रहा पर एक लेवल ते आके सेलर दी जेडी पावर हा ओ कट गी वेचनाले लोकां दी जेडी पावर हा उनू दी स्ट्रेंथ था ओ कट गी ते एक दम उस लेवल ते जाके एक एहुजी कैंडला हूं दी हा जिन्नों सी हैमर केने हा जीदे नीचे बहुत लम्मी एक विक उन दी हा ते उपर बॉडी हूं दी हा ग्रीन रंग दी जिन्नों सी केने हैमर एदा मतलब पी वेचना ले लोग का नू नीचे ओ बहुत ज़्यादा रिजैक्शन मिलगी होन उना दा इंट्रेस्ट हैनी वेचन दे वेच होन अइथे जाके बायर से आड़ हूं देने जिटे बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ लेके बहुत ज़्यादा पावर लेके होन देने अईत्तों सानु ये पता लगदा भी इस तों अग्गे आला ट्रेंडा एड़ा वो बुलिश है मतलब इस तों अग्गे प्राइज उपर जा सकदा के में पता लगदा प्राइज नीचे आ रहा सी का नीचे जाके एक केंडल आई हैमर हैमर ने ट्रेंड चेंग करता उस तो बाद सानु पता लगगा कि होन सेलर दी वेच नाले लोका दी पावरा पावर कड़ गिया होन उनना दा इंट्रेस्ट है नी होन इत्तों बायरे नू पुछ करन दी कोचिश करन गे दानू इन आपन बता लगगया हैमर कैंडल की नी है होन असी सेक देया है शूटिंग स्टार सेम एक हैमर दी तरह है है सिर्फ ओदे वेचे फरक की नीदा उन वसी पुठी करके उल्टी साइड तो करके देख देया शूटिंग स्टार शूटिंग स्टार दी बोडी वी जमा निक्किया होगी यदी विक का विक हमेशे यदी लॉंगा होगी शूटिंग स्टार दी आ होगी यदी बोडी आ होगी यदी विक और हैमर दे वेच की सीगा हैमर दे वेच डिफरेंस सीगा भी हैमर दी बोडी उपराली साइड ते सीगी ते विक नीचे सीगी आ होगी हैमर शूटिंग स्टार दे वेच की है शूटिंग स्टार दे वेच एदी विक उपराली साइड नूँआ बौडी नीच याली से अड़न हुआ होने इन्हों आप आ यूज के थे कर साकते है इन्हों में पले हैमर उटेस करता नहीं तो कंफ्यूजन होगी मानलो कोई शेर हा कोई शेर दा प्राइज उपपर जा रहा मानलो एचली FC बैंक का एक लेवल ते जाके उपपर शूटिंग श्टार केंडला हुँदिया जीदी बौडी निकी हुँदिया ते विक बहुत ज़्यादा हाई हुदिया होने सानो इत्थे की बता लग रहा बायर से नू उपपर लेके जा रहे सी किसे LEVEL ते जाके उनना धे पावर कट गी, सेम लेबल ते जाके एक केंडल हों दिया, जीधी layoutimal हो दिया, विक था मतलब भी ओननों rejection मिली घ्रीद दा मतलब पीखरीदे जाके नगी धे बेबन से पावर कट गी, होननों उननृ उपर लेके निया जा सकते होर, सेम लेबल धे ज नों की पता लगदा भी होन एस लेवल तो प्राइज नीचे आ सकदा मतलब होन एस लेवल तो प्राइज नीचे आ सकदा और यड़े सैलर्स ने उनने प्राइज नो अपने कंट्रॉल देवेच कर लेंग अ इनना दूवाग केंडल से ता आ नो पता लग गया शूटिंग स्टार आ होगी शूटिंग स्टार आ होगी हैमर कर दना मैं कंफ्यूज हो गए अब पहले अली होगी हैमर आ होगी हैमर आ होगी शूटिंग स्टार आ होगी हैमर hammer दे वेचे जड़ी wick दा side ओ हमेशा down side होगी shooting दे वेचे जड़ी wick दी size ओ हमेशा upside होगी जड़ी wick दी reaction ओ हमेशा upside होगी होन सारी समय लगी सारे नू अपने कोले copy ते pen रख्यो नादरा रोड करी आयो तान वजी समय लगो सारे नू हुणा पा अगली candle दे उन्हें है doji doji candle ना आते सानों दासदी आ कि price उपर जाओ ते नाते सानों दासदी आ कि price निचे उगा होगा पा गळले कारते है doji doji candle ओँरी सानों बहुत जड़ा दिखन मिल दी है doji doji candle दा बोड़ी हमेशा यदी निक्की होगी यह विक दा साइज वाड़ा ऊगा पर यह विक साइज राग कोई भी हो सक्दा इधा रांग रेड भी हो सक्दा इधा रांग ग्रीन मी हो सक्दा भुझ tha सान्नू एक चैंडल की दासरी हा सानु एक कैंडल दासरी है कि प्राइस उपर जा रहा है सिगा प्राइस उपर जा रहा है सिगा बायर्स लेके जा रहा है सिगे इन उपर बायर पर उन्हा विचे नहीं पावर नहीं सिगी कि उन्हों उपर लेके जा सकते प्राइस नीचे आ गया इस लेवल ते आके उने क्लोजिंग करती अपनी इस लेवल ते आके क्लोजिंग होगी होन जड़ी नीचे आली विक्का एस अनू की दासरी है सेम उद्धा ही प्राइस नीचे जा रहे है सेलर को लेनी पावर नी सीगी उन नीचे hold कर सकते, rejection मिली price ने एथे आके close करता एदेवेच की देखन नों मिल रहा है ना था seller को ले नहीं पावर है कि price नों मीचे लेके जा सकन ना था buyers को ले नहीं पावर है कि price नों उपर लेके जा सकन दोना थे कोड एक्वल पावर है मतलब दोनों एस जगाते fight का रहे है दोनों एस जगाते rubber fight का रहे है buyers चाओंड एने एक price उपर जावे sellers चाओंड एने price नीचे जावे पर दोना थी जड़ी पावर है पावर होना थी सेम होना अपनों पता के में लगूगा भी एस तों बाद price उपर जाव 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 नीचे जाव मालों एक tozी बन दी है आब बन गी dozी एदा रंग कोई भी हो सक्दा एदा रंग red भी हो सक्दा एदा रंग green भी हो सक्दा dozी तो बाद एक candle हो दी है जेड़ी dozी दे बराबर तो शुरू होके दोजी दे हाई ते जाके close कर दी है मलब डोजी दे हाई तो उपर जाके close कर दी है तो candle आ रंगा green डोजी तो बाद एक candle आप यांगा green टोजी दे उपर जाके close कर दी है अधा मतलब क्यों ए Ambassador Ace level दे ऊपर Ace level दे उपर buyer ते sellers दोनों इक्वल फाइड़े करन दोना दी पावर सेम सीगी पर लास्ट दे उपर एक कैंडल हों दिया जीदे वेचे बायर ज्यादा श्रौंग हो एंदेने होन सानु की पता लगूगा अपर इत्थों प्राइज अप जा सकता हाँ पर जे डोजी तो बाद जे रैड गैंडल हो दिया जेड़ी डोजी ते लो स्ट्रॉंग केंडल हों दिया जेड़ी डोजी तो नीचे जाके क्लोज कर दिया एदा मतलब जेड़े वेच नाले लोक ने और खरीद नाले लोक कांदे हैवी होगे ने इत्थो सानु पता लग सक्दा कि होन प्राइज नीचे जा सक्दा अने तो से की सिखनों मिले है सानु पहली केंडल सी की डोजी जटी ना उपर जारी सी की ना नीचे जारी सी की बायर्स ते सैलर से आप सुएचे इक्वलफाइड डे करना कोई भी ट्रेंड नी डिसाइड़ोंड है ओतो बाद डोजी तो बाद एक ग्रीन केंडल हों दिया ओत डूढ असे समझागी अजर्ड इस विडेयो दे केंडल हंदी है बॉड्य की हंदी है नेक्स विडियो दिया खेते उपर समझांगे ओयादड कराथ। ते टेड़ी जगह दे यूज़ करांगे ते एदा एदा रिजल्ट आपन वदिया मिलूगा इस सारा कोच आपनेक्स्ट वीडियो दे उपर समझांगे खोब जेतन सारे ने वीडियो वदिया लगी होगे लाइक ते सस्क्राइब डूर करें